lalu यादव के खिलाफ केस चलाने की अनुमति CBI को केंद्र से क्यों लेनी पड़ी, क्या है इसका मतलब? नमस्कार, मैं संयुक्ता देशमुख और आप देख रहे हैं khabar 10tak। जमीन के बदले नौकरी घोटाले में राजद अध्यक्ष लालू यादव के खिलाफ केस चलाने की मंजूरी CBI को मिल गई है, लेकिन सवाल ये है कि लैंड फॉर जॉब मामले की जांच पहले से ही CBI कर रही है। ऐसे में CBI को केंद्र सरकार से लालू यादव के खिलाफ मुकदमा चलाने की अनुमति क्यों लेनी पड़ी? जमीन के बदले रेलवे में नौकरी घोटाले में CBI ने राउज एवेन्यू स्थित विशेष न्यायाधीश की अदालत को बताया कि भ्रष्टाचार के मामले में पूर्व रेल मंत्री lalu prasad yadav के खिलाफ मुकदमा चलाने की अपेक्षित मंजूरी प्राप्त कर ली गई है। अनुमति पत्र दाखिल करते हुए जांच एजेंसियों ने अदालत को बताया कि मामले में करीब 30 अन्य आरोपी हैं, जिनके लिए अभियोजन मंजूरी प्रतीक्षा की जा रही है। इसके लिए 15 दिन का समय दिया जाए। विशेष न्यायाधीश विशाल गोगल की अदालत ने CBI को अन्य आरोपितों पर मुकदमा चलाने के लिए मंजूरी प्राप्त करने की प्रक्रिया में तेजी लाने का निर्देश दिया है। इसके साथ ही मामले की अगली सुनवाई 15 अक्टूबर को तय की गई है। गौरतलब है कि अदालत ने अधिकारियों से पूर्व रेल मंत्री lalu prasad yadav सहित 32 लोक सेवकों के खिलाफ अभियोजन की मंजूरी पर निर्णय लेने को कहा था। इसी वर्ष 7 जून को CBI ने लालू और 77 अन्य आरोपियों के खिलाफ आरोप पत्र दाखिल किया था। आरोपियों में 38 उम्मीदवार भी हैं। 4 अक्टूबर 2023 को अदालत ने लालू प्रसाद, राबड़ी देवी, तेजस्वी यादव व अन्य को एक आरोप पत्र के संबंध में जमानत दे दी थी। दूसरे आरोप पत्र में 17 आरोपी शामिल हैं, जिनमें लालू प्रसाद, राबड़ी देवी, तेजस्वी यादव, पश्चिम मध्य रेलवे के तत्कालीन महाप्रबंधक, दो मुख्य कार्मिक अधिकारी व अन्य शामिल हैं। बता दें कि किसी भी सरकारी अधिकारी या संसद के सदस्यों को ऐसे ही गिरफ्तार नहीं कर सकते हैं। lalu yadav उस वक्त रेल मंत्री थे, इसलिए केंद्र सरकार की परमिशन पर ही किसी सांसद या मंत्री की गिरफ्तारी की जा सकती है। अगर कोई सरकारी पद पर रहते हुए सरकारी कार्यों में गड़बड़ी करता है तो कानूनी कार्रवाई करने से पहले उसके संबंधित विभाग से परमिशन लेनी होती है।
तभी उस संबंधित अधिकारी या सांसद के खिलाफ मुकदमा आगे चलाया जा सकता है। जमीन के बदले नौकरी मामले में अब केंद्र ने लालू यादव के खिलाफ मुकदमा चलाने की अनुमति दे दी है और 15 अधिकारियों के खिलाफ मुकदमा चलाने की अनुमति देने के लिए समय मांगा है। CBI ने 18 मई 2022 को तत्कालीन रेल मंत्री, उनकी पत्नी, दो बेटियों और अज्ञात लोक सेवकों और अन्य लोगों के खिलाफ मामला दर्ज कर दिया था। आरोप है कि वर्ष 2004 से 2009 के दौरान रेल मंत्री रहते लालू प्रसाद ने विभिन्न रेलवे जोन में ग्रुप डी पदों पर उम्मीदवार की नियुक्ति के बदले परिवार के सदस्यों के नाम पर भूमि हस्तांतरण के माध्यम से लाभ प्राप्त किया था। पटना निवासी उम्मीदवार या उनके परिवार के सदस्यों ने अपनी जमीन मंत्री के परिवार के सदस्यों और उनके नियंत्रण वाली निजी कंपनी को बेच दी या उपहार में दे दी। ऐसी नियुक्तियों के लिए कोई विज्ञापन या सार्वजनिक नोटिस जारी नहीं किया गया था। नियुक्त किए गए पटना के लोग मुंबई, जबलपुर, कोलकाता, जयपुर और हाजीपुर सहित विभिन्न रेलवे जोन में ग्रुप डी पदों पर रखे गए थे। आरोपियों ने सहयोगियों के माध्यम से उम्मीदवारों से आवेदन व दस्तावेज एकत्र किए और उन्हें पश्चिम मध्य रेलवे को भेज दिया। पश्चिम मध्य रेलवे के महाप्रबंधकों के उनकी नियुक्ति को मंजूरी दी। इसके लिए अप्रत्यक्ष तरीका अपनाया। उम्मीदवारों को शुरू में वैकल्पिक तौर पर रखा और बाद में नियमित कर दिया। इस वीडियो में इतना ही। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो शेयर कर दीजिए, हमारे चैनल khabar 10tak को सब्सक्राइब कर दीजिए और अगर कोई सुझाव है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए। नमस्कार।